खरगोन के सगड़ियाव गाउं से विगत 25 दिसंबर को एक बुज़ुर्ग की हत्या का मामला सामने आया था। इस मामले में कारवाई करते हुए पुलिस ने बुज़ुर्ग की हत्या के मामले में उसके पुत्र को गिरफतार किया है। मामले की जानकारी देते हुए धाना प्रभारी राजेंद्र सोनी ने बताया कि पुलिस को विगत 25 दिसंबर को बुजुर्ग की हत्या होने की सूचना मिली थी इस मामले की जाच के दोरान पुलिस को उसके पुत्र शिवपाल सिंग पर ही शंका हुई जिसके आधार पर पुलिस ने उसके पुत्र को हिरासत में लेकर सकती से पूछताच की जिसमें उसने अपने पिता की हत्या करना कबूला अध्याव बड़ी संवेदंशी जगह है जब लोग गहां पहुंचे तो हम पर स्यूपाल नाम रग्ती लड़का है उसने बताया कि उसका खेत है सगड़याव से थोड़ा आगए पेटनाइस अधर पर हम पहुंचे तो हूं मौजूद था तो वहां पर पाया कि उसने बताए कि मैं अपने पिजाजी को पिजा देने बाद में पिजाड़े-10 बजए नीम जाड़े के नीचे सो गए और वह झाले मैं खौद वहां पर थोड़ी दूर पर नाली बनाकर पानी दे रहा था पुले मुझे अचानक धपस आवास सुनाई दी तो मैं दोड़ता हुआ गया कि पपा क्या हुआ पपा क्या हुआ तो वहां पर देखा तो तीन लोग खड़े हुए थे तीन लोगों ने मेरी कारण पकड़ी दूसरे ने मेरी टी मैं भागने लगा तो मेरी टीशेट पकड़ रिपोर्ट के उपर हमने देहाती नालसी वहीं मुकदमा कायम किया 302 का अग्याद विक्ति उतलब और देहाती नालसी ही मर्गे की लिए और पूरी कारवाई करी शओ को पोस्मार्टम के लिए पंच्राव अगरा की कारवाई के बाद में उसने जरूर बताया था हमने जब तो रंजिश वाला पहला पहलू देखा जाए तो कि बबलू सगड़याओं का जो निवासी है उसके साथ में इतनी छोटी सी बात थी फिर हमने इन्वेस्टिकेशन में पता किया तो पता चला कि यह घड़ना तो डगलग वहीं से तीन साल पुरानी है और उसके बाद तो इ अध़र से आवाज सुनाइए तो हमने सुबह अगले दिन प्रैक्ट्रीकल करकर देखा कि अस्थान पर बताता है वह बदाता पाण गरने की आवाज साथ में बाटाजयल रगा निवह?". पानी चलने की इतनी आवाज के सांथ में अथर गिरने की आवाज महां पर सुनाई दे यह समनों नहीं था तो शंका के दारे में तो था वो फिर जब थोड़ा सा हमनों ने पूछ आशकरी गाउं में तो कुछ घंटों में हमको बहुत महत्तून जानकारिय लगे कि यह जो रि पहले अपनी मा को मारा था और अपने पिताजी से भी इसके संबन अच्छे नहीं थे इसके काका बावा दादा रिश्ट्यार हो गई यह ऐसा कहना था कि बाप बेटें बनती नहीं थे बहुत सारे बिंदू थे इसलिए उससे शिवपाल से सक्ती से पूछताज कियाना है इसको इससे पूछताज करी तो इसने थोड़े देर हमको घुम्रा किया यह नहीं अपनी बात पर अड़ा रागी जो मैंने रिपोर्ट करी वही सही है फिर पुलिस ने अपनी हिकमत अमली पर मनोविग्यान और जो हमारे पास तर्थ्यात्मक जान करी थी उनको जब प्र सब्सक्राइब करें और इसके लिए इसके लिए शिवपाल ने यहां बंधन मेंक से समू ठाया था तीज जमानी कर रहा था दो तीन किस्त जमानी कर रहा था और इसको समू वाले परिशान कर रहे थे कि मैं पैसा चुपाँ हूँ शिवपाल के मताबिक उसके फादर जो थे मतंग जो हैं साहिब सी वह बहुत कंजूस किस्म की वेक्ती थे और पैसे देले को दबा कर रखते थे लड़के के विश्वास नहीं करते थे इसको लगा किया थी कि अभी पिताजी तक बात पहुंची कि फाइनेंस से मोबाइल सा पर अंवा रोट पर एक जमीन है एक एकर जमीन करीब है उसका वह जमीन उसमें चली रही है उसका करीब सत्तर बहुत तर्लाग रुप इनको मिलना इसको रहा है तो इसको लगता था मन में आया कि यदि पिताजी नहीं रहेंगे तो पैसे के ऊपर प्रापरी के उपर यह जाता था इस दिन पिता जी किसे बोलकर कि मुझे अड़ लग रहा है खुद भी पिता जी को सांथ में ले गया पिता जी को फिर कह दिया कि आप सो जाओ में दे रहा हूं पानी पिता जी दो गंबर ओड़ के महां सो गए और फिर इसने अपनी सोची वी रणुपी के तहर वहीं पास में बड़ा पत्थर पड़ा हुआ था वह जाड़ के पीछे से घूम के आया और देखा इसने आश्वा सो गया कि पेदाजी सो रहे है तो इसने उनके चेहरे को पर पत्थर पटका और फिर वहां से बाग दिया और यह तीन मंगणन तीन लोग की अग्यात लोग करते हुए अपना अपराद कभूर किया उसके उसके पहने वे कपड़े खुन अलोदा जो पत्थर जिससे हर्प्यार हुई थी वो सभी उसके आरोपी की निशादी में जटका लिए रहे है और शीगरे ही पलिस इसमें आज तो पलिस उसमें उसको जुडिशली मांट पे व पूट